अध्याय दस वीरिता दिखाने का विचात करता क्योंकि यद्यपी हम शरीर में चलते फिरते हैं तो भी शरीर के अनुसार नहीं लड़ते क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं पर गढ़ों को ढढ़ा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थी है सो हम कलपनाओं को और हर एक उची बात को जो परमेश्वर की पहिचान के विरोध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीही का आग्याकारी बना देते हैं और तयार रहते हैं कि जब तुम्हारा आग्या मानना पूरा हो जाए तो हर एक प्रकार के आग्या ना मानने का पल्टा लें तुम इन ही बातों को देखते हो जो आखों के सामने हैं यदि किसी का अपने पर ये भरोसा हो कि मसीह का हूँ तो वो ये भी जान लें कि जैसा वो मसीह का है वैसे ही हम भी हैं क्योंकि यदि मैं उस अधिकार के विशय में और भी घमंड दिखाऊं जो प्रभु ने तुम्हारे बिगाडने के लिए नहीं पर बनाने के लिए हमें दिया है तो लज्जित ना हूँगा मैं ये इसलिए कहता हूँ इस पत्रियों के द्वारा तुम्हें डराने वाला ना ठहरूं क्योंकि कहते हैं कि उसकी पत्रियां तो गंभीर और प्रभावशाली हैं परंद तुझ अब देखते हैं तो वो देह का निर्बल और वक्तव्य में हलका जान पड़ता है सो जो ऐसा कहता है वो ये समझ रखे कि जैसे पीठ पीछे पत्रियों में हमारे वचन हैं वैसे ही तुम्हारे सामने हमारे काम भी होंगे क्योंकि हमें ये हियाव नहीं कि हम अपने आपको उन में से कितनों के साथ गिनें या उन से अपनों को मिलाएं जो अपनी प्रशंसा करते हैं और अपने आपको आपस में नाप तौल कर एक दूसरे से मिलान करके मूर्ख ठहरते हैं हम तो सीमा से बाहर घमंड कदापी न करेंगे, परंतु उसी सीमा तक जो परमिश्वर ने हमारे लिए ठहरा दी है, और उसमें तुम भी आ गए हो, और उसी के अनुसार भी करेंगे, क्योंकि हम अपनी सीमा से बाहर अपने आपको बढ़ाना नहीं चाहतें, जैसे की तुम तक ना पहुँचने की दशा में होता, वरंतु मसीही का सूसमाचार सुनाते हुए तुम तक पहुँच चुके हैं, और हम सीमा से बाहर औरों के परिश्रम पर खमंड नहीं करतें, परंतु हमें आशा है कि ज्यों ज्यों तुम्हारा विश्वास बढ़ता जाएगा, त्यों त्यों हम अपनी सीमा की अनुसार तुम्हारे कारण और भी बढ़ते जाएंगे, कि हम तुम्हारे सिवानों से आगे बढ़कर सूसमाचार सुनाएं, और ये नहीं कि हम औरों की स क्योंकि जो अपनी बढ़ाई करता है वो नहीं, परन्तु जिसकी बढ़ाई प्रभू करता है, वही ग्रहन किया जाता है. ये बढ़ाई एकला जो ँो परन खरता है, वहीं, जिसकी बढ़ाई किशования जानेे, झाल झाल